आप सभी लोगों ने हाल ही में देखा होगा कि आपका ईज़ ऑफ लिविंग सूचकांक और नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक जारी किया गया है। तो याद रखिए, इस तरह के जो भी इंडेक्स जारी किए जाते हों उनके बारे में विस्तार से आप लोग जानकारी इकट्ठी कर लिया करिएगा, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस हर बार आपकी परीक्षा में आते रहते हैं, चाहे फिर आपका वनडे एग्जाम हो या फिर चाहे आपका स्टेट PCS हो गया या सिविल सर्विस हो गया। इसीलिए तो कहता हूँ कि आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर पाँच से छः साल के उठा के देखिए, उसमें आपको मालूम चल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, और याद रखिए कौन जारी करता है और किन आधारों पर ये तैयार किया जाता है, इस तरह के जो भी पॉइंट हुआ करें सभी को याद रखा करिएगा। ठीक है, हाल ही में आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने ईज़ ऑफ लिविंग सूचकांक 2020 और नगर पालिका कार्य कार्य प्रदर्शन सूचकांक 2020 की अंतिम रैंकिंग जारी की है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को यही याद रखना है कि आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा इन दोनों इंडेक्स को जारी किया गया है या फिर तैयार किया गया है। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक की 2020 की। तो इसे ईज़ ऑफ लिविंग सूचकांक 2020 के साथ संयुक्त रूप से जारी किया गया है। यह सेवाओं, वित्त, नीति, प्रौद्योगिकी और शासन के विभिन्न क्षेत्रों में नगर पालिकाओं के स्थानीय सरकारी कार्यों की जांच करता है। जो आप भी देखते होंगे, आपके यहाँ भी नगर पालिकाएं होंगी, उन्हीं की जांच की जा रही है, उनकी सेवाओं की किस तरह की सेवाएं हैं, किस तरह का वहाँ वित्त के नीति या प्रौद्योगिकी या फिर शासन की बात की जा रही है, इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए एक तरह से कि किस तरह से कार्य करते हैं इनकी जांच करता है। यह स्थानीय शासन प्रणाली में जटिलताओं को सरल बनाने और उनका मूल्यांकन करने और पारदर्शिता और जवाबदेही में लोकाचार को बढ़ावा देने का प्रयास भी करता है। अगर हम लोग कवरेज की बात करें कि इसमें कितने नगर पालिकाओं को शामिल किया गया है, तो याद रखिए आप लोग कि जो आपका मुंसि-, म्युनिसिपल Performance Index यानी कि नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक में 111 नगर पालिकाओं के क्षेत्रीय प्रदर्शन की जांच की गई। इसमें दिल्ली में आपका ए एन डी एम सी और तीनों नगर निगमों का अलग-अलग मूल्यांकन भी किया जा रहा है। तो याद रखिए, ये भी कई बार आपका वनडे एग्जाम में भी पूछ लेगा या फिर सिविल सर्विस में आपका आएगा पॉइंटों में पूछ लेगा कि इसमें कितने शहरों को शामिल किया गया है, और या पूछ बोल देगा 112 शहरों को शामिल किया गया है, सही है इसमें से कौन-कौन सा। ठीक है, तो ये हैं आपके 111 नगर पालिकाएं। ठीक है, और प्रयुक्त मापदंडों की बात करें कि किन मापदंडों को ध्यान में रखते हुए इन्हें तैयार किया गया था, याद रखिए पांच मापदंडों, जिसमें सेवा है आपका सर्विस, वित्त यानी कि फाइनेंस, नीति यानी कि पॉलिसी, प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी और शासन यानी कि Governance, Governance के आधार पर नगर पालिका के कार्य प्रदर्शन का आकलन किया जाएगा। और इन पांच क्षेत्रों को 20 विभिन्न क्षेत्रों और 100 संकेतकों में बांटा गया है। तो आपसे क्वेश्चन इस तरह का भी बन सकता है कि पूछ लेगा आपसे कि जो हाल ही में आपका एमपीआई किन मानदंडों को ध्यान में रखते हुए एक तरह से इस, इन्हें तैयार किया गया है इस सूचकांक को, तो सेवा, वित्त, नीति, शासन और प्रौद्योगिकी को ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया है। ठीक है, अगर इसकी श्रेणियों की हम लोग बात करें तो एमपी आई 2020 के तहत मूल्यांकन की रूपरेखा में नगरपालिकाओं को उनकी जनसंख्या के आधार पर वर्गीकृत किया गया है और मिलियन प्लस यानी कि 10 लाख के प्लस की जनसंख्या की बात करें, 10 लाख से अधिक जनसंख्या की बात करें तो 1 मिलियन से अधिक आबादी वाली नगरपालिका और 1 मिलियन से कम जनसंख्या वाली नगरपालिका की बात कर रही है। ठीक है, तो इसमें अगर हम लोग प्रदर्शन की बात करें कि किसने कैसा प्रदर्शन किया, तो मिलियन प्लस यानी कि 10 लाख से अधिक श्रेणी की बात कर लेते हैं। इसमें आपका इंदौर को सर्वोच्च स्थान मिला है और आप सभी लोग जानते भी हैं कि इंदौर कहाँ है, मध्य प्रदेश में है। जो स्वच्छ सर्वेक्षण के आंकड़े आते हैं उनमें भी आपका इंदौर आप देखते हैं कि टॉप बना हुआ है कुछ सालों से। ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे सूरत और उसके बाद भोपाल आता है। ठीक है, सूरत गुजरात का हो गया, भोपाल आपका मध्य प्रदेश में हो गया। तो याद रखिए अगर 10 लाख प्लस की जनसंख्या की बात करें तो आपका इंदौर पहले नंबर पर है। ठीक है, उसके बाद सूरत देखेंगे, उसके बाद भोपाल। अगर 10 लाख से कम या फिर 1 मिलियन से कम जनसंख्या की श्रेणी की बात करें तो इसमें एन डी एम सी शीर्ष स्थान पर रही है दिल्ली की, और इसके बाद तिरुपति ये दूसरे नंबर पर, गांधीनगर तीसरे स्थान पर आया है। ठीक है, तिरुपति ये आंध्र प्रदेश वाला है, ठीक है, याद रखिए। तो मिलियन यानी कि 10 लाख से ज़्यादा की श्रेणी में पूछे इंदौर, और 10 लाख से कम श्रेणी में अगर पूछे आपसे तो एन डी एम सी, ठीक है, रहा है। अब बात करते हैं ईज़ ऑफ लिविंग सूचकांक की, इससे भी आपका डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार बन जाता है। यह मूल्यांकन उपकरण है, मूल्यांकन उपकरण है जो जीवन की गुणवत्ता और शहरी विकास की विभिन्न पहलुओं के प्रभावों का मूल्यांकन करता है। इस तरह से एक तरह से कह सकते हैं आप लोग कि कौन सा शहर कितना अच्छा है रहने योग्य, इसी की बात करता है। ठीक है, इस सूचकांक में शामिल शहरों के शहरों के जीवन स्तर, आर्थिक क्षमता, स्थिरता और लचीलेपन के आधार पर व्यापक समझ प्रदान करता है। और इसके अगर हम लक्ष्य की बात करें तो इसका उद्देश्य शहरों को वैश्विक और राष्ट्रीय मानदंडों के अनुसार व्यवस्थित रूप से खुद को आंकने और उन्हें शहरी नियोजन एवं प्रबंधन हेतु परिणाम आधारित दृष्टिकोण की ओर स्थानांतरण के लिए प्रोत्साहित करना होता है। इसमें कौन-कौन से मापदंडों को ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया है इस इंडेक्स को? तो इसमें आपका नागरिक अवधारणा ईज़ ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में सिटीजन परसेप्शन सर्वे को फ्रेमवर्क में शामिल करके मजबूत बनाया गया और इस सर्वेक्षण का भारांक यानी कि प्रतिशत आप कह सकते हैं 30% रखा गया है। दूसरा है आपका citizen perception survey. Citizen perception survey को सेवा की आपूर्ति के संदर्भ में अपने शहर के नागरिकों का अनुभव जानने तथा उनकी सहायता करने के लिए शुरू किया गया है। भुवनेश्वर का सीपीएस स्कोर सबसे अधिक देखा गया है। इसके बाद आप देखेंगे सिलवासा, दावनगेरे और काकीनाडा, बिलासपुर और भागलपुर का स्थान रहा है। मौजूदा जीवन गुणवत्ता की स्थिति की अगर हम बात करें तो यह, यह उन परिणामों की भी जांच करता है जो मौजूदा जीवन गुणवत्ता की स्थिति को दर्शाता है। इसमें आप देखेंगे शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य हो गया, आवास हो गया, आश्रय हो गया, भवन हो गया, ऊर्जा की खपत की बात कर लीजिए या शहर के लचीलेपन जैसी कुल तेरह श्रेणियों का सूचकांक के कुल परिणामों में सत्तर प्रतिशत इसको रखा गया है, यानी कि इसका भारांक सत्तर परसेंट तक रखा गया है। इसमें अगर हम लोग प्रदर्शन की बात करें कि कौन से शहर ने किस तरह से प्रदर्शन किया है ईज़ ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में, तो इसमें अगर 10 लाख से अधिक जनसंख्या की बात करें तो इसमें बेंगलोर कर्नाटक वाला पहले स्थान पर आया, उसके बाद पुणे और अहमदाबाद का स्थान आता है। तो याद रखिए मिलियन प्लस यानी कि एक आप जानते हैं कि 10 लाख में एक मिलियन होता है आपका, तो 10 लाख से ऊपर पूछे या आपका मिलियन प्लस पूछे तो याद रखिए बेंगलोर पहले नंबर पर है। और अगर सबसे खराब प्रदर्शन की पूछे तो अमृतसर, गुवाहाटी, बरेली, धनबाद, श्रीनगर सबसे खराब प्रदर्शन रहा है। अगर एक लाख से, माफ करिए 10 लाख से कम जनसंख्या के मामले में पूछे या फिर एक मिलियन से कम जनसंख्या की श्रेणी में तो शिमला टॉप पर रहा है। उसके बाद देखेंगे आप लोग भुवनेश्वर और सिलवासा का स्थान रहा है। और सबसे खराब प्रदर्शन की अगर एक मिलियन से कम जनसंख्या की श्रेणी में पूछे तो अलीगढ़, रामपुर, नामची, सतना, मुजफ्फरपुर रहा है। ठीक है, तो इन्हें आप लोग याद रखिए, यहीं से आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इसका अगर महत्व की पूछे कि महत्व क्या है आखिर, तो समग्र मूल्यांकन प्रदान करना। ये सूचकांक शहरों का समग्र मूल्यांकन प्रदान करते हैं जो कि जीवन की बेहतर गुणवत्ता के विकसित करने, बुनियादी ढांचे का निर्माण और शहरीकरण की चुनौतियों का समाधान करने के प्रयासों के आधार पर तैयार किए जाते हैं। कमियों से उबरने में सहायता की तो इन सूचकांकों से प्राप्त जानकारी के माध्यम से सरकार को अंतरालों की पहचान करने, संभावित अवसरों की को पहचानने और नागरिकों के जीवन में सुधार लाने और व्यापक विकास परिणामों परिणाम प्राप्त कर स्थानीय शासन में दक्षता बढ़ाने में मदद मिल सकती है। सतत विकास लक्ष्यों की बात करें तो याद रखिए सतत विकास लक्ष्यों को भी आप लोग याद रख लीजिए। आपके सत्रह विकास सतत विकास लक्ष्य हैं, इनसे क्वेश्चंस भी आपके डायरेक्ट कई बार बन जाते हैं, ठीक है। या फिर आप देखते होंगे कि क्वेश्चंस लिखने के लिए आते हैं या फिर आप लोग निबंध लिखते हैं, तब भी आप लोग उन इन पॉइंटों को वहाँ भी उपयोग कर सकते हैं। ये संकेतक सतत विकास लक्ष्यों से जुड़े हुए हैं। विशेष रूप से एसडीजी जो आपका सतत विकास लक्ष्य ग्यारह है, सतत शहर और समुदाय से संबंधित है, ठीक है। तो यही कहानी है आपकी। एक बार और माफ करिए, एक बात और याद रखिए इसे, ये आपका इंडेक्स पहली बार, ये सर्वे पहली बार आपका 2018 में शुरू किया गया था, तभी से जारी किया जाता है, एक तरह से देखा जाता है, ठीक है। याद रखिए कौन सा आपका जो एक तरह से of living of ease of living survey है, ठीक है। ये आपका पहली बार 2018 में सर्वे किया गया था। इसके बारे में इस तरह से जो भी पॉइंट है आपके सामने और आप लोग याद रख सकते हैं आराम से, ठीक है। इसमें कुछ ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत भी नहीं है। और याद रखिए, वैसे इसलिए बोलता हूँ कि आप लोग एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा, ठीक है। कम से कम मालूम तो बना रहता है न्यूज़ में कि कौन क्या कहाँ हो रहा है, ठीक है।